एक संकी किंग जिसने अपनी हवस को कम्रेट करने के लिए अपने ही राज जमें से 10,000 लड़कियों को किड्नैप कर लिया था आज के हमारी मूवी तरेजररस ये 2015 की कोरियन मूवी है इस मूवी में हम जो चीजे देखते हैं आप इस पर बिलियू नहीं कर पाओगे पर एक्चुल में ये सब हुआ था वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अगर आपको वीडियो चलागता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा कमेंट भी कर दीजे जिसे चानल को बहुत सपोर्ट मिलता है और बिना किसी देरी के मूवी को एक्स्प्रेंट करना स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और किंग के हमें दो इम दिखाय जाते है संजे और साहूं संजे ये साहूं का बेटा है एक बुड़ी औरत के पास आय हुए थे उसे उख लेकर जाते है किंग के पास भोज़ कर उन्होंने किंग को बताया कि आपके मदर के क्लोज थे उन्हें मारने से पहले ये ये ही पहन रही थे किंग को बताते हैं कि आपके मदर का मर्डर किया गया था किंग का नाम ये उसान है ये उसान ये बहुत संकी किंग है ये अब बदले की आग में भड़क रहा था इन दोनों से बोच्छता है कैसा कर कुन सकता है यह दोनों इन से कहते हैं कि आपके दर्बार में बहुत सारे यसे लोग है जो आपके खिलाफ है अब इसके बाद सब लोग को king मारने लग जाता है जिन लोगों पर भी उसे शक था इन सब को उसने मार डाना संग जे और साहूं इन्होंने किंग की आखे खुली थी इसलिए उन्हें प्रमोशन दिया गया अब किंग का बदला पुरा हो चुका है इसके बाद हम देखते हैं दो लड़कियों का इंटिमेट होने का ड्रॉइंग किंग बना रहा था उसकी खुद की ड्रॉइंग उसे ज़्यादा अच्छी नहीं लगी यहाँ पर संग भी था तो संग ने कहा कि मैं अपने नाम पर इसे साइन कर लेता हूँ जिसका आपका नाम बदनाम नहीं होगा संग जब अपने चेंबर्स में जाता है तो बहुत सारे लड़कियों को उसने बुलाया हुआ है दो लड़कियों की किंग ने जिस पोजिशन में पेंटिंग मनवाई थी उसी पोजिशन में इन सब को इंटिमेट होने के लिए कहता है यहाँ पर संग को बताया जाता है कि पैलेस में और एक नहीं लड़की आई हुई है इसका नाम CEO होता है CEO संग से आकर कहती है कि मुझे पता है कि कोई भी नहीं लड़की आती है तो आप उसे देखना चाहते हो संग एक्चुल में एक पर्टिकुलर लड़की को ढूणना जाता है जो उसे मिल नहीं रही CEO को देखता है और समझ जाता है कि ये वो नहीं है CEO बहुत एक confident है कि वो उसे रिजा सकती है संग फिर उसके साथ एक game खेलता है बहुत सारे दारू के pot उसने लाए हुए है वो गहता है हर एक pot में finish करूँगा जब मैं finish करूँगा तो मैं तुम्हें तुम्हारा एक article निकाल कर नीचे रखना है संग दारू पिता गया और CEO न्यूड होती गए उसे नहीं लगा था कि संग इतनी सारी पी पाएगा पर लास्ट तब को पिता गया और CEO को पुरा न्यूड होना था इसके लिए वो मना कर दिया संग इस पर बहुत चिट जाता है CEO के सर पर ही वो अल्कॉल डाल देता है संग के जब फादर वहा है तो उन्होंने पूछा कि तुम ये सब क्या कर रहे हो वो संग को डाट रहे थे पर संग गहता है कि क्या आपको पता नहीं मेरा ट्रांसपर हो चुका है उसे बुरा लग रहा था इसी वज़े से ये सब वो कर रहा था एक्चुल में अब किंग अपनी सब जिम्यदारिया छोड़ कर पूरे किंगडम में खुमने वाला है ऐसा करते वक्त जो भी लड़की उसे पसंद आती है उसके साथ वो इंटिमेट हो जाता है एक दिन किंग को लगा कि उसके साथी पर वो जादा ट्रस नहीं कर सकता उसने डिसाइड किया कि उससे वो रेस करेगा किंग ने कहा अगर मेरे जीत कया तो मैं तुम्हें मार डालूँगा जो तुम जीत कये तो तुम्हारे लाइस पेर हो जाएगी ये रेस उन्होंने स्टार्ट की पर इस रेस में किंग अपने घोडों से नीचे गिर गया वहाँ कुछ बर्ड्स थे जिनसे वो डर गया था उसने फिर ओडर दिया कि इस किंगडम के सब बर्ड्स को मार दिया जाए बहुत सारी घटिया चीज़े प्रिंस ने की है तो इसी वज़े से वो डिस्टब हो चुका था उसे अब नीम भी नहीं आ रही थी उसे कमफर्ड करने वाली सिर्फ उसके एक कंक्यूबाइन थी इसका नाम था नौक्सू किंग अब रियलाइस करता है कि मरने से पहले उसका कोई बेटा हो इसके लिए वो संग को एक ओर्डर देता है वो गयता है पूरे किंगडम में तुम जाओ जो भी लड़की तुमें दीखे उन सब को तुम उठा लेना एक बड़ा सा ओर्डर उसने जारी खिया था रात में हम देखते है कि संग अपने एक फ्रेंड के साथ था किया उसके लिए जुकने में तुम्हें कैसा लगता है इसके बाद नेकसी में हम देखते हैं किंग की जो कंक्यूबाइन है जिसका नाम है नौक्सू यह अपने खुद के लिए पावर जाती है अब पुरे किंगडम में किंग के लिए लड़की ढूंडी जाएगी यह खुद किंग के लिए कोई सिलेक करना जाती है इसके लिए उस सियो को सिलेक करती है अगर किंग ने भी सियो को सिलेक कर लिया तो नौक्सू पावर में आ सकती है इसका प्लैन बनाय जाता है इसके बाद जैसा किंग का ओर्डर है वैसा है संग करता है हर जगा से जाकर सब लड़किया उठा कर लाता है अब पुरे किंगडम में बहुत ही जादा अक्रोश है इनके पास अब बहुत सारी लड़कियों की लिस्ट आ चुकी थी संग के फादर एक लड़को हिट करते थे उन्हें संग को कहा कि उसकी लड़किया भी तुम उठा कर ले आओ जब संग वहाँ पोच्चता है तो यह लड़कियों को मत ले कर जाओ पर संग मानने नहीं वाला अपने आदमियों को भेजकर उसके लड़कियों को ले जाने वाला है इससे बहले लंज करने के लिए एक जगा पर वह आता है जैसे कि हमें पता है कि किंग पर सब लोग च्छी छिड़े हुए है जब वो संग को देखते तो उन्हें पता है कि संग कींग के लिए काम करता है लॉंज करते हैं संग इन सब बातों को सुनता है इस टाउन में जब वो था तब उसे एक dokter करने वाली लड़की दिखी इसका नाम था डैन ही डैन ही हमारी और एक मेंन गैरेक्टर है उसने डैन ही को देखा और देखते वक्त थी अपने बजबन की प्यार की उसे याद आ गए डैन ही बहुत ही ब्यूटिफुल थी जैसे कि हमें पता है कि लोग संग को यह हेट कर रहे है जब संग अकेला स्ट्रीट से जा रहा था तो इन लोगों ने उसे खेर लिया यह उसे मार रहे थे और मार ही डालने वाले थे तब दैं ही उसे आकर बचा लेती है इस फाईट में संग बहुश हो गया था तो दैन ही उसे घर लेकर आई जब संग होश में आता है तो दैनी से बुशता है इतना अच्छा स्वाट डांस यह तुमने कहा सिखा Mikey कहती है कि मैं एक बूचर हूँ मेरा काम करते-करते ही मुझे इस सब मूज आने लग जग गया वो संग से कहती है कि मुझे भी अपने साथ लेकर चलो वो किंग के लिए सब करना चाती है उसके फादर पर बड़े से डिबिट है जो चुकाना चाती है संग इसके लिए मानता नहीं, क्योंकि डैन ही एक बूचर है, वो किसी बूचर को, किंग को सर्फ नहीं कर सकता इसके बाद नेक्स्टे हम देखते हैं, लॉड की बेटी को जब संग लेने के लिए गया, तो वहाँ डैन ही थी एक्चुल में डैन ही के फादर ने लॉड से पैसे लिए होए थे, ये वैसे वह सूलने के लिए, लॉड ने अपनी बेटी की जगा डैन ही को डाल दिया, संग ये सब देखता है, पर इस बार इसे इग्नोर कर डालता है जब संग डैन ही को अपने साथ लेकर आया, तो एक रात संग के ही आदमे डैन ही को जबर्दिस्ति कर रहे थे, संग ने उनसे डैन ही को बचा लिया जब संग के फादर को डैन ही के बारे में पता चला, तो संग से कह रहे थे, कि इसे हम किंग के बास नहीं भेज सकते संग अपने फादर को समझाता है कि किंग को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं चलेगा जब पुरे किंगडम की लड़किया किंग के सामने लाईगे तो किंग बहुत दिखुश हो गया इन सब लड़कियों की अब ट्रेनिंग होने वाली है इस सब ट्रेनिंग के लिए इन सब लड़कियों को वो स्कॉलर्स के चेंबर्स में लेकर आता है ये सब स्कॉलर्स सद्यों से बहुत ज़्यादा स्टड़ी करते हैं सही से हिस्ट्री मेंटेन करते हैं अब इनके जेंबर्स में इन सब लड़कियों को रखा जा रहा है तो यह बहुत ज़ादा छेट जाते हैं संग के राइवल पाक के पास जाकर कींग की सब कंप्लेंट करते हैं अभी तो यह कींग को कुछ भी नहीं कर सकते हैं पर जब सही टाइम आएगा तब है स्ट्राइक करेंगे इसके बाद हम देखते हैं कि सब लड़कियों को ट्रेनिंग दी जाती है किंग को किस तरीके से रीजाना है क्या करना है जिनसे इनकी एक्टिविटी मोस्ट प्लेजरेबल हो एक दिन कींग के सामने इन सब की टेस्ट ली जा रही थी इनके सामने बहुत सारा खाना रखा हुआ था इन सब को कुछ चूस करना था इसके बारे में उन्होंने उसे क्यों पिक किया इसके बारे में एक्स्प्लेंशन देना था इसमें सीयो और डैन ही भी है स्यूर जब food जूस करती है तो बहुत ही sexual food है किंग जब सीयो को देखता है तो उसे वो बहुत अच्छी लगती है इसके बाद डैन ही का चांस आता है संग ने डैन ही को अल्रेडी पता हुआ है किंग थोड़ा सा poetic है अगर अपनी poetry से तुम उसी रिजाओगी तुम्हारा वो दिवाना बन जाएगा संग को किंग का फेवरेट food भी पता है जो डैन ही को बता देता है और डैन ही वो ही food जूस करती है किंग इससे impressed हो जाता है किंग उससे पुछता है तुमने यही food क्यों चूस किया डैन ही कहती है इसे खाना बहुत ही sorrowful था यहाँ एक कविता करती है जिससे किंग के आखों में आसु आ गए इस situation से हम देख सकते है किसी ओ और डैन ही यह दोनों किंग के फेवरेट बन जुके है एक्च्वल में संग हमेशा डैन ही को किंग को रिजाने के लिए training देता है एक रात यही चल रहा था तो डैन ही को dance करने के लिए कहता है यह sword dance जब डैन ही करती है तब संग realize करता है बच्पन में वो जिससे ब्यार करता था यह डैन ही ही है यह दोनों एक दूसरे को लाइक करते थे पर संग के फादर ने उन दोनों को जुदा कर दिया क्योंकि डैनी के फादर एक ट्रिटर थे यानी के फादर को मार डाला गया था उसके बाद वो गायब हो गए संग अब रियालाइस करता है ये डैन ही ही उसका बच्पन का प्यार है इसके बाद हम देखते हैं किंग के साथ इंटिमेट होने से पहले इन सब लड़कियों को एक इम को इंप्रेस करना पड़ेगा जब सियो इम को इंप्रेस करने के लिए जाती है तो अपना व्यू देखकर उसे इंप्रेस कर डालती है जब डैन ही का चांस आया तो ये इम उसे डिस्रिस्पेक्टफुल बात कर रहा था डैन ही ने कुछ प्रेसर पॉइंट दवा है जिसकी वज़े से उस इम को डिस्फंक्शन हो गया इस पर वो बहुत इचीर जाता है तो डैन ही कहती है कि कभी भी इस तरह से मुझसे बात नहीं करेगा ये इम उसे मारने वाला था पर संग ने डैन ही को बचा लिया इसके बाद हम देखते है कि डैन ही को संग लडाई करने के लिए भी ट्रेन कर रहा था डैन ही संग से पूछती है कि तुम मुझे ट्रेन क्यों कर रहे हो क्या इसकी पीछे तुमारा और कोई रीजन है उसे पता है कि संग उसे लाइक करता है उसे पूछती है तुम्हारी फिलिंग्स की वज़े से तुम मुझे कींग को नहीं देना जाते है ये सिन यहीं खतमता है और नेक सिन में हम संग के फादर को एक इम से बात करते हुए देख सकते है इस इम को पदा जल चुका है डैन ही एक भूचर की बेटी है अब रात में जो भी सब लड़ किया टेस्ट में पास ओकर आगे गई है ये सब किंग के लेए डांस कर रही थे इस डांस में डैन ही भी किंग के ले एक स्पेशल डांस करती है अपने फादर को मारने के लिए किंग से बदला लेना चाहती है उसके हाथ में स्वार्ट था, जाकर वो किंग को मारने वाली थी, तबी उस पर एक एरो चल गया, संग ने इस एरो को नोटिस किया और डैन ही को बज़ा लेता है, वो खुद थोड़ा सा हर्ट हो गया था, एक्चुल में ये एरो चला कर डैन ही को मार डालने का ओर्डर संग क फादर ने दिया था, वो नहीं चाहते, किंग की डैन ही की वज़े से बदनामी हो, संग को इसके बारे में पता चल जाता है, जब दोनों इस पर बात करते हैं, तो फादर संग पर बहुत ही चिड़े हुए है, उसे डाटते है, क्योंकि डैन ही को फेवर करता है, संग कहता ह को फादर ने किंग को ओफर कर दिया था, इसी वज़े से उसकी मदर ने पोईजन भी कर खुद कुशी कर ली थी, संग किंग से बदला लेने वाला है, रात में संग डैन ही से मिलने के लिए आया, उसे कहता है, तुम किंग को मारना क्यों चाहती हो, डैन ही अब कनफेस करती है, अबने फादर का वो बदला लेना चाहती है, डैन ही मानेगी नहीं, तो संगेत है, मेरी पावर में तुम्हें रोकने के लिए मैं कुछ भी करूँगा, तुम्हें किंग को मारने नहीं दे सकता, संग डैन ही से प्यार करता है, तो वो हर्ट हो जाय, ये वो नहीं चाहता किंग पर हमला हुआ तो जो भी suspected लोग थे इन सब को बंदी बनाया गया अब सब लोग को सबक सिखाने के लिए उनकी wife को arrow दिया जाता है अपने खुद के husband पर ही arrow चलाने के लिए king इन wives को मजबूर करता है एक wife अपने husband को बचाने के लिए king से कहती है कि मैं आपके लिए कुछ भी कर सकती हूँ king उसके साथ intimate होता है पर फिर भी उसके husband को माल डालता है wife जब यह देखती है तो खुद suicide कर लेती है यह जो भी सब हुआ तो king इससे बहुत disturb हो गया था Danny को उल्टा सिधाना करे इसलिए संग उसे इस competition से बाहर निकाल देता है Danny की comparison में सिर्फ CEO है तो उसे भी निकाल दिया गया था इसके बाद CEO फिर एक बड़े im के पास गई उसने इस im को convince किया कि उसे फिर से इस competition में डाल दिया जाया जब king को Danny और CEO के बार में बताया जाता है तो king चाहता है कि इन दोनों में एक final competition हो इसमें से कोन based है यह फिर decide हो जाएगा king के अब यह direct order है तो संग इसके लिए कुछ कर भी नहीं सकता उसके पास अब एक ही अच्छा option है कि Danny को ओ ट्रेन करेगा राद में और Danny को अपने पास बुलाता है उसे पुरा nude करकर उसकी acupuncture therapy करता है संग गहता है कि अगर तुमें जीतना है तुमारे पूरे senses तुमारे control में होने चाहिए यहाँ पर जब यह बात करते है तो संग Danny को अपना बनाना चाहता है Danny मर जाएगे पर संग को accept नहीं करेगे एक्च्वल में संग के फादर नहीं Danny के फादर को मार डाला था इसलिए उस पर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा है इसके बाद हम देखते है कि CEO और Danny की बीच में आज रात final competition होने वाला है किंग इन दोनों को एक दूसरी के साथ ही intimate होने के लिए कहता है जैसे कि हमें पता है कि हमेशा वो painting बनाता है तो इस बार इन दोनों के वो painting बना रहा था किंग ने यहाँ एक शर्त रखे है वो कहता है जो firstly finish होगा वो इसका beautiful सर काट कर मैं winner को दूँगा इसके बाद Danny और CEO एक दूसरी के साथ intimate होते है और CEO इसमें हार जाती है किंग अब CEO को मारने वाला था पर Danny ने CEO को बचा लिया वो king से कहती है कि तुम मुझे इसका beautiful head देने वाले थे अगर वो मर गे तो यह beautiful नहीं रहेगी है king इस पर impressed होता है वो CEO की life spare करता है कहता है कि अब CEO हमेशा तुमारे लिए एक servant होकर रहेगी जैसे कि अब हम देख सकते है Danny जीच चुकी है तो वो ही king को अब उसका बेटा देगी है संग Danny से प्यार करता है तो नहीं चाहता कि वो king की बन जाए next day संग king के पास गया उसने उससे request की कि please Danny को तुम जाने दो king समझ गया कि संग उससे प्यार करता है उससे इस बात से बहुत दुख हुआ एक king पागर है पर हमेशा उससे उसकी कलतिया realize होती है संग का अच्छा friend है तो उससे hurt नहीं कर सकता वो रोने लग जाता है गयता है कि मैं बहुत ही बुरा हूँ please मुझे तलवार लेकर मार डालो बहुत ही emotional हो गया था और रोने लग गया था तो उसके पास उसकी concubine नौक्षू आई उससे कुछ भी गलत करने से नौक्षू ने बचा लिया संग फिर अपने आदमियों को order देता है डैनी को जल्दी से इस पैलेस से बहार ली कर जाओ डैनी को ले जा रहे थे वो आगे चले गए थे तो संग ये चेक करने के लिए जाता है जब वो अंदर जाकर देखता है तो इसमें डैनी है ही नहीं डैनी ने अपनी जगा सियोखो भेज दिया था अब पैलेस संग बहुत ही दूर है और रात हो चुकी है ये वही रात है जब डैनी किंग के साथ इंटिमेट होने वाली है संग पैलेस तक पोचने का बहुत राय करता है पर वो लेट हो चुका है डैनी किंग के पास पोच्छती है और इससे इंडिमेट होने लग जाती है डैनी ने किंग को एक रिडल पूछा जो किंग सौल कर रहा था इसमें किंग बीजी था तब एक किंग के बेड़ के पास जो चाखो था डैनी ही ने निकाल लिया वो किंग को मारने ही वाली थी तभी संग के फादर ने उसे रोक लिया डैनी की सब हिस्ट्री निकलवाई जाती है वो अपने फादर की तरह एक बूचर के साथ रह रही थी इन बूचर को बुलवाय जाता है और उन्हें वो मार डालते है डैनी के सामने उसके फादर की सकल भी लाकर फोर दी जाती है किंग को संग और उसके फादर पर भी शक चला गया था किंग ने सही से इंक्वाईरी की तब उसे पता चला संग और उसके फादर ने किंग को उसकी मदर के जो क्लॉस दिये थे उसके मदर के धे ही नहीं याने कि King को उन्होंने कहा था कि आपका पुरा दरबार आपके खिलाफ है कि सही नहीं था Sung और उसके फादर गिड़ी डाने लगते हैं Kings कहते हैं कि आप जो भी कहोगे वो हम करने के लिए रेडी है किंग फिर संग को एक पेन और इंग देता है कहता है कि डैन ही के ब्लड से इस इंग को तुम भर कराओ संग ने विशाई किया डैन ही के पास गया उसे बहुत सारे वार किये डैन ही के ब्लड की इंग उसने किंग को लाकर दी इसके बाद हम देखते हैं कि संग सीवो के पास गया सीवो को उसने कहा कि डैन ही अभी भी जिन्दा है मैंने उस पर इस तरह से वार किये थे कि वो मरे ना पर वो बहुत ज़ादा इंजोर्ट है सीवो फिर डैन ही को पहले से बाहर ले जाकर उसका इलाज करवा दिया अब सब चीजें नॉर्मल हो चुकी थी संग ने फिर से किंग का ट्रस्ट एक्वार कर लिया था संग ने फिर एक प्लान बनाया कि किंग को ओर्थरो करने वाला है उसके राइवल पाक के साथ भी हो मिल गया उसने कहा कि हमें अगर किंग को ओर्थरो करना है तो एक साथ काम करना ही पड़ेगा उसने फिर एक रात किंग को आईसोलेट कर दिया किंग बहुत ही ड्रंक था तो संग के साथ हो हैंग आउट कर रहा था संग किंग को एक आईसोलेट चेंबर में लेकर गया उसे वहाँ बंग करने वाला था किंग को सब को समझ में आ गया संग किंग को उंगलियों अपर नचा रहा था किंग कहता है अगर तुम राजा बने तो मुस्से बेटर नहीं कर पाओगे हम दोनों evil है हम दोनों एक अच्छे किंग नहीं है संग भी इस बात से एगरी करता है वो किंग को बन करकर चला गया और उस पर उसने पिक्स छोड़ दिये पाक के आदमी जब पैलेस पर हमला करते है तो पैलेस के सब लोग भी पाक के साइड में हो जाते है इसके पैलल में हम देखते है डैन ही भी अब ठीक हो चुकी थी वो डाकली पैलेस में आकर जैसे के हमें पता है कि संग अपने आपको भी दोशी मानता है उसने कींग का मास पहन लिया था जब डैन ही कींग को मारने के लिए गई तो उसे जादा वो रेजिस्ट कर नहीं रहा था बाद में डैन ही को पता चल गया कि वो जिसे मार रही है वो किंग नहीं है तो ये संग है वो संग से पूछती है तुम ये क्या कर रहे हो संग कहता है कि मैं वे बहुत इगटी आदमी हूँ मुझे भी मर जाना चाहिए डैन ही कहती है कि तुम्हारे मर जाने से तुम्हें कोई भी सजा नहीं मिलेगी तुम्हें जिन्दा रहे कर अपनी गल्तिया सुधार नहीं चाहिए ये जब दोनों बात कर रहे थे तो संग के फादर भी वहा आ गये फादर संग से पूछते है कि तुम किंग के चेंबर में क्या कर रहे हो इनने फिर पता चल जाता है संग ने क्या किया है वो भी अब कहते है कि किंग को हम ऐसा जिन्दा नहीं छोड़ सकते उसे जाकर मार कराते है वो डैनी को एकसेट करने के लिए रेडी नहीं है संग कहता है कि में भी किंग नहीं बन सकता वो इसके लिए सही नहीं है फादर उसे कहते है कि डैनी की वज़े से तुम ये सब कह रहे हो वो दो मर जाएगी तो सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा वो डैन ही को मारने के लिए जा रहे थे तो संग अपने आपको स्वार्ड से इंजोर कर लेता है फादर अभी भी नहीं मानते वो डैन ही को मारने वाले थे तबी पाक ने आकर डैन ही को बचा लिया पाक संग का वही राइवल है जिसने इस पैलेस को लेने में उसकी मदद की है संग अब मरने वाला है तो पाक उससे उसकी लास्ट वीस पुछता है संग कहता है कि डैनी को यहाँ से बहुत दूर लेकर जाओ उसे कोई भी ढूणना पाए इसके बाद हम देखते हैं किंग को ढूणने के लिए कुछ लोग गया वहाँ वो देखते हैं किंग ने सब पिक्स को मार डाला है किंग जिन्दा था और उसकी पूरी पावर चली गई थी उसके बाद उसे बैन कर दिया गया यह जो सब स्टोरी थी यह हमें सीओ बता रही थी मूवी के लास्ट में हम देखते हैं कि एक आदमी स्वाट डांस कर रहा है जब इसका मास्क उतरता है तब यह संग यी है यहने कि संग ने खुद कुशी करने की कोशिश की थी पर वो बज़ गया था उसने पहली अपनी वीश की थी यह डैन ही को दूर भेजा जाए क्रावड में हम डैन ही को भी देख सकते हैं अब उसने संग को एकसेट कर लिया है अब संग और डैन ही एक साथ है तो इसी तरीके से इस मूवी की हैपी एंडिंग हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब करतीजे और बेन अडियोशन एकान दबाने में मत भूलेगा फिर से मिलेंगे और एकने मूवी के साथ तो तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे है